राजस्थान मंत्रिमंडल का जल्द ही विस्तार होने वाला है और राजस्थान मंत्रिमंडल के विस्तार से पहले पायलट समर्थकों के चेहरे पर एक अलग ही खुशी देखने को मिल रही है। दरअसल खबरें इस तरह की सामने आई हैं कि राजस्थान मंत्रिमंडल में जिन नए चेहरों को जगह दी जाएगी उनमें सबसे ज़्यादा जो चेहरे हैं वो सचिन पायलट के करीबी समर्थक ही बताए जा रहे हैं, क्योंकि सचिन पायलट ने अपने करीबी समर्थकों को पार्टी में बड़ी जगह दिलवाने के लिए शुरू से संघर्ष किया है और जिस तरह उन्होंने आखिरी समय तक पार्टी आलाकमान sonia gandhi और ashok gehlot से लड़ाई की, उससे पता चल रहा है कि सचिन पायलट अपने समर्थकों के बारे में कितना सोचते हैं और अपने समर्थकों को बड़ी जगह दिलवाने के लिए सचिन पायलट ने किस तरह क्या-क्या रणनीतियाँ भी बनाई। ऐसे में खबरें जो हैं वो सामने आई हैं कि सचिन पायलट के साथ-साथ उनके समर्थकों को भी राजस्थान मंत्रिमंडल में बड़ी जगह दी जाएगी। अभी तक देखने को मिल रहा था कि राजस्थान मंत्रिमंडल के अंदर ashok gehlot के ज़्यादा विधायक थे और ज़्यादा जिस तरह मंत्री थे तो वो अपना मनमाना रवैया अपनाते थे। सचिन पायलट को ashok gehlot के समर्थकों का यही रवैया पसंद नहीं आता था और खुद ashok gehlot ने जिस तरह सचिन पायलट की राजनीतिक स्थिति को कम करने की कोशिश की, ये बात भी राजस्थान की जनता जानती है। आपको बता दें कि फिलहाल देखने को मिल रहा है कि अब राजस्थान मंत्रिमंडल का विस्तार जल्दी हो जाएगा और ऐसे में राजस्थान मंत्रिमंडल के विस्तार से पहले सोनिया जो है वो राजस्थान पहुंच सकती हैं, यानी कि सोनिया जो है वो सचिन के जश्न में शामिल होती दिखाई देंगी। आपको बता दें कि सचिन पायलट को भी जो बड़ी जिम्मेदारी मिलने वाली है उसको लेकर भी राजस्थान की कांग्रेस में सियासी हलचलें शुरू हो गई हैं। राजस्थान की राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं जोरों शोरों से हो रही है कि सचिन पायलट को क्या बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी, क्या अहम पद दिया जाएगा। हालांकि अभी खुलकर तो सामने नहीं आया है कि सचिन पायलट को क्या बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी, लेकिन इतना तो तय है राजस्थान मंत्रिमंडल में जो जगह खाली पड़ी है उनमें से ज़्यादा जगहों पर सचिन पायलट के समर्थकों को ही जगह दी जाएगी। यानी कि सचिन पायलट की राजनीतिक स्थिति अब पहले के मुकाबले मजबूत होती दिखाई दे रही, तो वहीं उनके समर्थकों को अब नई जिम्मेदारियां मिलने जा रही हैं। इससे पता चलता है कि सचिन पायलट ने अपने समर्थकों को पार्टी में बड़ी जगह दिलवाने के लिए किस तरह से काफ़ी मेहनत की। वैसे आपको बता दें कि सचिन पायलट राजस्थान कांग्रेस में अलग-थलग ही पड़े हुए थे, क्योंकि राहुल और प्रियंका ने जिस तरह सचिन पायलट का साथ छोड़ दिया और सचिन पायलट से मुलाकात नहीं की। इसके बाद सचिन पायलट ये समझ चुके थे कि राहुल और प्रियंका ने उनसे नाता तोड़ लिया है, लेकिन सोनिया ये बात जानती थी कि सचिन पायलट से नाता तोड़ना बहुत बड़ी मूर्खता साबित होगी, क्योंकि सचिन पायलट वो सचिन पायलट नहीं रहे जो पहले थे। दरअसल पहले के मुकाबले जिस तरह सचिन पायलट का राजनीतिक कद राजस्थान में बढ़ा है और राजस्थान की करीब आधी जनता का कहा जाए तो झुकाव सचिन पायलट की तरफ है और कहीं ना कहीं जिस तरह राजस्थान के युवा भी सचिन पायलट को ही अपना नेता मानते हैं, इससे पता चलता है कि राजस्थान में ज़मीनी स्थिति पर कितनी पकड़ सचिन पायलट ने बनाई है। हालाँकि आपको बता दें कि सचिन पायलट ने कई समुदायों को भी साथ लेकर अपने साथ जोड़ा है और ये समुदाय भी सचिन पायलट के साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि सचिन पायलट अब पहले के मुकाबले जिस तरह मजबूत स्थिति में दिख रहे हैं, इससे गहलोत और उनके समर्थक काफ़ी नाराज़ हैं, लेकिन वो अपनी नाराज़गी खुलकर जाहिर नहीं कर पा रहे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी ने सीधे तौर पर ashok gehlot और उनके समर्थकों पर लगाम कस दी है, क्योंकि ashok gehlot और उनके समर्थकों की वजह से ही सचिन पायलट और उनके समर्थकों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा है। यहाँ तक कि सचिन पायलट के साथ जिस तरह ashok gehlot ने नाइंसाफ़ी की, ये बात भी पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी जानती हैं। इसी को देखते हुए अब बड़े-बड़े फेरबदल किए जाने। आपको बता दें कि जल्द ही आगामी समय में कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, तो आगामी साल 2024 का लोकसभा चुनाव भी निकट है। ऐसे में पार्टी आलाकमान सोनिया गांधी बहुत ही संभल कर कदम उठा रही हैं। उनके लिए एक एक विधायक की बहुत बड़ी कीमत है, एक एक पार्टी कार्यकर्ता और नेता की बहुत अहमियत है। यही वजह है कि सोनिया गांधी ये समझ चुकी हैं कि अगर धीरे-धीरे पार्टी के विधायक नेता इसी तरह पार्टी का साथ छोड़ते चले गए तो उनकी कांग्रेस पार्टी पूरी तरह डूब जाएगी। ऐसे में इस वक्त कांग्रेस पार्टी को संभालना और पार्टी के अस्तित्व को बचाना सोनिया गांधी के कंधों पर आकर खड़ा हो गया है। ऐसे में अगर देखा जाए तो सोनिया गांधी फिलहाल राहुल और प्रियंका की बजाय खुद ज़्यादा फैसले लेते दिखाई दे रही हैं, क्योंकि राहुल और प्रियंका ने जिस तरह के फैसले लिए हैं वो फैसले फिलहाल पार्टी के कई नेताओं को ना तो पसंद आए और ना ही पार्टी के कई नेताओं ने राहुल और प्रियंका के फैसले को मानने की स्वीकृति दी। इससे पता चल रहा है कि अभी पार्टी में जो भी फैसले किए जा रहे हैं, बदलाव जो भी हो रहे हैं, वो सोनिया गांधी के कहने पर किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि राजस्थान कांग्रेस में सियासी घमासान बीते कई महीनों से देखने को मिल रहा था और ये सियासी घमासान देखकर ऐसा लग रहा था कि सचिन पायलट की जो नाराज़गी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। वैसे आपको बता दें कि सचिन पायलट की नाराज़गी खुलकर सामने तो आ ही गई थी, लेकिन कुल मिलाकर देखा जाए तो सचिन पायलट ने जिस तरह पार्टी छोड़ने का मन बना लिया था उसे देखते हुए कांग्रेस पार्टी आलाकमान sonia gandhi काफ़ी परेशान हो गई थी। पार्टी आलाकमान sonia gandhi ये समझ चुकी थी कि सचिन पायलट अब रुकने वाले नहीं हैं और ना ही उन्हें किसी तरह का बहकावा देकर पार्टी में रोका जा सकता है, क्योंकि सचिन पायलट भी ये समझ चुके हैं कि अगर अब उन्हें पार्टी में बड़ी जगह नहीं मिलती है तो उनके राजनीतिक करियर पर भी बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो जाएगा। आपको बता दें, कांग्रेस में बीते कई वर्षों से सचिन पायलट जुड़े हुए हैं और जिस तरह शुरू से ही उन्होंने कांग्रेस में रहते हुए पार्टी को मजबूत करने का काम किया और पार्टी को आगे बढ़ाने का काम किया है, ये बात समझ में आती भी है। वैसे आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी आलाकमान sonia gandhi ने अभी तक ashok gehlot पर ही भरोसा जताया था और ashok gehlot को ही ज़्यादा तवज्जो भी दिया जा रहा था, लेकिन जिस तरह से सचिन पायलट ने देखा कि पार्टी आलाकमान sonia gandhi का जो ज़्यादा झुकाव है वह ashok gehlot की तरफ है, इसे देखते हुए सचिन पायलट ने खुलकर सोनिया और गहलोत के खिलाफ हल्ला बोल दिया। सोनिया और गहलोत के खिलाफ जिस तरह सचिन ने हल्ला बोला, इससे पता चल रहा था कि सचिन पायलट ये समझ चुके हैं कि अगर वो सोनिया के खिलाफ और ashok gehlot के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएंगे तो उनकी आवाज़ को दबा दिया जाएगा और राजस्थान कांग्रेस में वो एकमात्र नेता के तौर पर ही रह जाएंगे। लेकिन अब जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि राजस्थान कांग्रेस में सचिन पायलट और उनके समर्थकों को बड़ी जगह मिलने वाली है और सबसे बड़ी बात तो यह है कि जिस तरह से आगामी समय की स्थितियां बता रही हैं वो ये बताता है कि आगामी समय में सचिन पायलट ही राजस्थान कांग्रेस के भविष्य का चेहरा होंगे, क्योंकि राजस्थान में ashok gehlot और सचिन पायलट के अलावा ऐसा कोई नेता नहीं है जो आगे चलकर पार्टी को संभाल पाए। हालांकि ashok gehlot की अगर बात करें तो ashok gehlot ने जिस तरह से काम किया है और जिस तरह राजस्थान की जनता नाराज़ है, उससे पता चलता है कि जनता गहलोत को दोबारा सीएम नहीं बनाएगी। लेकिन सचिन पायलट को अगर सीएम पद के लिए खड़ा किया जाता है तो जनता का एक तरफा झुकाव पायलट की तरफ ही रहेगा। SPN9news room की रिपोर्ट।